इस्राइली सेना लेबनान पर जमीनी हमला करने की तैयारी कर रही है वहीं दूसरी तरफ हिजबुल्ला के अंदर आत्म विश्वास तो है ही साथ ही उसके मन में कहीं न कहीं एक डर भी है कि अगर इस्राइली फॉज लेबनान में घुस्ती है तो आखिर क्या होगा आपको बता दे कि इससे पहले साल 2006 में इस्राइली सेना ने लेबनान पर हमला किया था उस वक्त लेबनान में भारी तबाही मची थी लेकिन उस वक्त का हिजबुल्ला और आज का हिजबुल्ला दोनों में जमीन आस्मान का फरق है इसमें कोई शक नहीं है कि एरान के हत्यारों के दम पर हिजगुला की ताकत में बेतहाशा इजाफा हुआ है और अब यही वज़ा है कि वो आए दिन इस्राइल पर नए ने रॉकेट और मिसाइल बरसा रहा है वहीं दूसरी तरफ कई लोग ये भी कह रहे हैं कि लेबनान में घुसना आईडियाफ के लिए बहुत बड़ी भूल होगी खोद इस्राइली मीडिया भी अब इस बात को कह रही है दरसल इस्राइली मीडिया हाउस यदियो तहरुनौत का कहना है कि हिजबुला ने पिछले हफते तेलवीव में मोसाद के हेटपाटर पर कादरवन बैलिस्टिक मिसाइल दागी थी जिसकी उमीद आईडियाफ को भी नहीं थी और इस्राइल के लिए ये एक अतिहासिक हमला था क्योंकि 2006 के युद्ध के दौरान हिजबुला के जनरल सेक्रेटरी हसन नसरला ने हाइफा और उससे दूर तक हमला करने का बादा किया था और आज हिजबुला तेलवीव से भी भीतर इस्राइल में हमला कर सकता है इस्राइली न्यूस का कहना है कि हिजबुला को पेजर और वाकी टॉकी धमाकों से बहुत बड़ा जटका लगा लेकिन उसके बावजुद उसने इस्राइल को नुकसान पहुचाने की ताकत खोई नहीं हिजबुला ने अभी तक अपनी 10% ताकत का इस्तमाल भी नहीं किया है वहीं IDF के प्रवक्ता ने अपने हालिया बयान में इस बात को माना है कि हिजबुला के पास अभी भी अलग-अलग तरह की ताकत बची हुई है IDF के प्रवक्ता डैनियल हागेरी ने अपने बयान में कहा था हमारा काम है उन में से हर एक का ध्यान रखना लेकिन सबसे पहले हम उसकी रणनीतिक ताकत पे रध्यान के इंद्रित कर रहे हैं जो इस्राइलियों के लिए बड़ा खत्रा पैदा कर सकती है आपको बता दे कि हिजबुला की इस ताकत के बावजूद इस्राइली सेना लगातार उत्री बॉर्डर के करीब बढ़ रही है हाला कि न्यूज अजन्सी यदियोत एहरोनौत का कहना है कि अगर इस्राइली सेना लेबनान पर जमीन हमला करती है तो उसके लिए ये एक मौत का जाल सावित होगा जिसे हिजबुला ने आईडियाफ के लिए बिचाया है आपको बता दे कि इस्राइली न्यूज अजन्सी ने ये रिपोर्ट उस वक्त चापी है जब आईडियाफ ने अपने दो रेजवर ब्रिगेट को उत्री बॉर्डर पर ऑपरेशनल मिशन के लिए बुलाया है उनका कहना है कि अगर इस्राइल ऐसा करता है तो ये 1982 और 2006 की गलती को दोराना होगा और इस्राइली न्यूज अजन्सी का कहना है कि इस्राइल हिजबुला के बीच इस तरह के हालात बन रहे हैं 2006 में भी इसराइल और हिजबुला के बीच कुछ इसी तरह के हालात बने थे और फिर दोनों के बीच युद्ध शुरू हो गया था और उस वक्त इसराइल को लगता था कि वो अपनी हवाई ताकत के बल पर हिजबुला को हरा देगा लेकिन युद्ध में उसे कुछ हासिल नहीं हुआ